हेलो एवरिवन मैं एस्टो निम्लोजी संदीप कुमार रावा सौध करता हूँ आप सभी का अपने चैनल डिवाइन निम्रो पर दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं कैसा रहेगा 2023 बर्थ नंबर 6 वालों के लिए अगर आपका जन्म किसी मैने की 6 तारीक को 15 तारीक को या 24 तारीक को होता है तो आप रूल होते हैं बर्थ नंबर 6 से अब हम एंट्री कर रहे हैं 2023 में जिसका टोटल आता है 7 that is K2 तो now it's a combination of 6 and 7 6 and 7 की बात करें तो शुक्र गुरू है और K2 उसका 6 से है 6 luxury का नंबर है 6 love and romance का नंबर है और वो अपने शिश्य के साथ में आ रहा है अपने disciple के साथ में आ रहा है केतू के साथ में आ रहा है तो it's a very very positive combination तो इस साल अगर आपको love marriage करनी है या फिर आपको किसी की साथ relationship में आना है आपको luxury buy करनी है या फिर साथ ही अगर आपको outside travel करने जाना है तो ये साल आपके लिए positive हो सकता है काफी हद तक ये आपको positive result दिलाने में help करेगा Now दूसरी बात यहाँ पर आपको ये धिहान में रखनी है जब six and seven का combination होता है तो कई बार expense करने की tendency बढ़ जाती है तो थोड़ा सा खर्चे पर control करें इस साल Otherwise, overall ये साल आपको luxury, love, romance, happiness सब कुछ देने वाला है Thank you, thank you so much